अस्सलाम वालेकुम, आदाब। एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे शो Ek Mulaqat - Jawwad Afzal ke sath में। आज के हमारे गेस्ट है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र जी पवार गट के संजय बगाडे जी, जो khamgaon विधानसभा मतदार संघ से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से इच्छुक उम्मीदवार है। उन्होंने अपनी उम्मीदवारी के लिए इच्छा जाहिर की। हम आज उनसे बात करेंगे, उनसे अपने सवालात करेंगे और आपके भेजे हुए सवालात भी उनसे पूछने की कोशिश करेंगे। बगाडे जी, सबसे पहले तो मैं आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूँ, अपने प्रोग्राम में। आ, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल के माध्यम से ये बताएं लोगों को कि आप ये आने वाला विधानसभा चुनाव khamgaon विधानसभा से लड़ने के लिए इच्छुक है।
जी हाँ, मैं khamgaon विधानसभा राष्ट्रवादी कांग्रेस शरदचंद्र पवार पक्ष से महाविकास गठबंधन का हिस्सा बनना चाहता हूँ।
आ, बगाडे जी, हम आपको जानते हैं, मैं पर्सनली जानता हूँ। मेरी गाजी फाउंडेशन का आपने रजिस्ट्रेशन करवा के दिया था। आपका एक फील्ड अलग थी, लेकिन आपने राजनीति में आने का फैसला कैसे किया? क्यों आपने निर्णय लिया कि मुझे राजनीति ज्वाइन करनी चाहिए?
क्या है कि मैं समाज कारण में पंद्रह बीस सालों से हूँ और ये समाज कारण करते करते मुझे लगा कि राजकारण में आना चाहिए और राजकारण ही ये जो पिछड़े वर्गों का अपन उसको बदल सकते हैं करके मैं राजनीति में आया और उनका राजनीति में आके काम करना चाहता हूँ।
जी। जी। जब आपने राजनीति में आने का निर्णय लिया तो आपने राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष को, शरद चंद्र जी पवार के इसी पक्ष को क्यों चुना कि मुझे इस पक्ष को ज्वाइन करना है?
क्या है, आदरणीय शरदचंद्र जी पवार पक्ष विचार है और राष्ट्रवादी कांग्रेस शरदचंद्र पवार पक्ष एक विचारधारा है। शिव शाहू फुले आंबेडकर की विचारा विचार लेके राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष और शरदचंद्र जी पवार पक्ष चल रहे हैं और वो पुरोगामी विचार ही महाराष्ट्र को तैर सकता है करके मैंने राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष ज्वाइन किया।
आपने राष्ट्रवादी कांग्रेस ज्वाइन की, पॉलिटिक्स ज्वाइन की, लेकिन ज्वाइन करते थे आपको ये ख्याल क्यों आया कि मुझे विधानसभा चुनाव लड़ना चाहिए?
कैसा है, डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर ने कहा है कि अगर अपने दलित, पिछड़े, आदिवासी, सब पिछड़े वर्गों का अगर काम करना चाहते हैं तो सत्य में रहना चाहिए और सत्य में रहकर ही काम कर सकते हैं, ना कि संघर्ष करके। मैंने संघर्ष करके ही देखा है, संघर्ष से मैं आया हूँ।
जी।
तो मुझे ऐसा लगा है कि सत्य में जाके या तो विधान भवन में जाके ही अपन वो लोगों का काम छुड़ा सकता हूँ करके मैं विधानसभा लड़ना चाहता हूँ।
हाँ, आपने पार्टी से जब टिकट की मांग की, इच्छा दिखाई राष्ट्रवादी कांग्रेस से खास तौर पे, तो पार्टी के जो हाई कमांड है उनकी तरफ से क्या रिस्पांस आया, क्या उनका कहना है?
मैंने मेरे तरफ से राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद चंद्र पवार पक्ष को मेरा अर्ज भेजा है और मुझे मेरा इंटरव्यू आदरणीय शरद चंद्र पवार पक्ष पवार साहब ने लिया है।
जी। जी।
तो मुझे पॉजिटिवली उन्होंने बताया है कि अगर महाविकास गठबंधन में ये जगह अपने को लेते आई तो अपन निश्चित ही उसको लेने की कोशिश करेंगे और दावे के साथ कहता हूँ कि मैं उम्मीदवार निश्चित हूँ।
अगर एनसीपी को ये सीट छुट्टी है एनसीपी एसपी को, तो आप उसके कैंडिडेट रहेंगे, ये कंफर्म है।
छोटे छोटे है तो हाँ हाँ कंफर्म है,
आ, लेकिन जैसा आपने कहा सीट अगर छुट्टी है तो आपको कैंडिडेटशिप मिलेगी, लेकिन हमने देखा है कि इस सीट पर khamgaon विधानसभा पर हमेशा से कांग्रेस का राज रहा है। यहाँ पर तीन साल, तीन बार पंद्रह साल कांग्रेस के आमदार भी रहे दिलीप कुमार सानंदा जी, और यहाँ पर जब भी चुनाव हुआ तो कांग्रेस ने ही सीट लड़ी। तो आपको क्यों लगता है कि अगर इस बार फिर एनसीपी को ये सीट मिल सकती है?
बराबर है आपका कहना, पर बात ऐसी है कि आज तक के महाविकास आघाड़ी के गठबंधन में जो अपन ने देखते आए हैं तो राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस ये दोनों का गठबंधन था।
हाँ।
अभी अभी जो है वो शिवसेना दो हज़ार चौबीस में शामिल हुई है, तो जाहिर है कि तीनों के मिलाकर एक समिति गठित है और समिति में कौन कहाँ से लड़ सकता है ये जगह तय करेंगी। और उसमें मुझे ऐसा लगता है कि क्या है, बुल्ढाना जिला जो है घाट और घाट के नीचे ऐसा जो पार्ट है, तो वो वो हिसाब से मैंने जो इंटरव्यू दिया है, मैंने आदरणीय शरद चंद्र जी पवार साहब को ये समझाया है कि घाट के ऊपर अपन एक सीट देते हैं और घाट के नीचे भी अपने को khamgaon देना चाहिए।
जी।
तो उन्होंने बहुत अच्छे तरह से उन्होंने समझा है मेरी बात को करके, मुझे आत्मविश्वास है कि khamgaon राष्ट्रवादी को छुट छुटेंगे।
मतलब आपने शरद पवार जी को बताया कि ऊपर एक सीट मिले तो यहाँ भी हमको एक सीट मिलनी चाहिए नीचे, और नीचे वो सीट आप khamgaon में मांगना चाहते हैं।
हाँ हाँ, तो अपने तो राष्ट्रवादी कांग्रेस जिले में मजबूत हो जाएंगी, ये मेरा कहना मैंने आदरणीय शरद चंद्र पवार साहब को कहा।
जी। जी। आपको क्या लगता है कि khamgaon में कांग्रेस जो है वो मजबूत है, कांग्रेस का अच्छे अच्छी है, पब्लिक उनके पीछे है, कांग्रेस के नेता दिलीप कुमार जी सानंदा जी है और बहुत सारे कांग्रेस से इच्छुक उम्मीदवार है, हमने बात भी की, तेजेंद्र सिंह चौहान जी है, धनंजय देशमुख, कैलाश फाटे जी है, बहुत सारे गौतम गवई, ऐसे बहुत सारे नाम आ रहे हैं। कांग्रेस तो बहुत मजबूत है, लेकिन क्या आपको लगता है राष्ट्रवादी कांग्रेस भी उतनी मजबूत है khamgaon विधानसभा में?
नहीं, अभी ऐसा है कि हमने भी दो साल में बहुत सारा काम किया है। मैंने भी खुद होके गांव-गांव में जाके हमने हमारे टीम ने लेके, यानी कि आदरणीय हमारे नेता है, नेताजी है, शिवाजीराव पाटिल साहब है, हमारे धोंडराम जी खंडारे साहब है, हमारे तालुका अध्यक्ष माधवराव पाटिल है। तो ये सब मिलाकर हमने गांव-गांव में जाकर हमने बूथ बांधनी की है, कार्यकर्ता ज्वाइन किए है, कार्यकर्ता मेड़ावे लिए है और हमारी पार्टी भी अभी मजबूत होती जा रही है।
अगर आपको सीट, जैसे आपने बताया कि आपकी शरद चंद्र जी पवार से बात हुई और शरद पवार को हम जानते हैं, उनको चाणक्य कहा जाता है राजनीति का, महाविकास आघाड़ी में भी अभी सबसे सीनियर लीडर है वो। अगर हो सकता है उन्होंने बात रखी महाविकास आघाड़ी में तो ये सीट एनसीपी को भी छूट जाए। आपको अगर ये सीट छूटती है और आपने जैसा बताया कि अगर सीट छूटती है तो ये टिकट कंफर्म आपका ही रहेगा, तो अगर आपको फिर ये सीट मिलकर चुनाव लड़ने का मौका मिलता है तो आप किन मुद्दों पर ये चुनाव लड़ेंगे?
क्या है, सबसे पहले यह है कि मैं किसान का बेटा हूँ और किसान का बेटा होने के कारण मुझे वो किसानों की हालात बहुत मालूम है। दो एकड़ खेती के लिए कितना परिश्रम करना पड़ता है और अगर वो किसानों को, किसानों का माल का दाम अगर नहीं मिला है तो किसानों के पूरा और नैसर्गिक आपत्ति का बहुत सारा उन पे बोझ है। वो कुछ उन्होंने वो ऐसे जो उनकी यह है बीज वो वैसे डाल देते हैं, ऊपर का पानी आए नहीं आए, तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि छः हज़ार रुपये कम से कम वो सोयाबीन का भाव दाम होना चाहिए, कपास का भाव दस हज़ार रुपये होना चाहिए। मैं एक किसान के मुद्दे पे काम करना चाहता हूँ, मैं बेरोजगार के मुद्दे पे काम करना चाहता हूँ। या कॉटन बेल्ट है, कॉटन बेल्ट के कारण ऐसा है कि कॉटन हब यहाँ बनना चाहिए, जो कि बेरोजगार के प्रश्न यहाँ छूट सके, उनको नौकरी मिल सके। मैं अगर आमदार विधायक बना तो मैं निश्चित ही ये काम करूँगा, महिला के विकास का काम करूँगा, स्किल डेवलपमेंट का काम करूँगा, स्वयं रोजगार का काम करूँगा। ये सब मेरे दिमाग में है।
और गांव की, आपने khamgaon शहर के विकास के लिए आप क्या काम करेंगे?
khamgaon तो एक सिल्वर सिटी है, जो कि यहाँ उद्योग व्यापार, चांदी का व्यापार बहुत बड़ा है, उसको भी मैं छोटे-छोटे उद्योग उसमें बड़े कर सकता हूँ। और शहरी का पानी की समस्या है, ग्रामीण की पानी से पानी की समस्या है, शहर के विकास में मैं बहुत सारा योगदान।
पानी के लिए तो अभी हमने देखा कि अ, अभी पिछले दिनों देवेंद्र फडणवीस जी आए थे, हमारे उप मुख्यमंत्री, उन्होंने बताया कि पानी की पूरे khamgaon की समस्या आकाश फुंडकर ने हल कर दी।
नहीं, अभी आप देखो कहाँ हल हो गई कि हर रोज पानी की उन, दादा ने भी घोषणा कर दी थी, हर दिन पानी हम देंगे, पर हर दिन पानी देने की कुछ यही नहीं, हर दिन पानी दिखता है, आता है तुम्हारे khamgaon में पानी।
नहीं आता तो नहीं है, तो आप इसके ऊपर काम करना चाहते हैं।
हर दिन पानी आना ही चाहिए। पानी की समस्या अपन उस पर अगर प्लानिंग करें तो हो सकता है।
अब एक सवाल ऐसा है कि अगर ये सीट आपको नहीं छूटती है, राष्ट्रवादी को ये सीट नहीं छूटी, कांग्रेस को ये सीट चली गई, तो जैसी मेहनत आप अपनी पार्टी के कैंडिडेट को या अपने आप को जिताने के लिए करे, करने वाले थे, क्या कांग्रेस के लिए भी वैसी ही मेहनत करेंगे?
हाँ जी, कैसा है कि एक गठबंधन है महाविकास आघाड़ी का, और महाविकास आघाड़ी के गठबंधन में एक दूसरे के महीने अगर सीट लड़ा तो कांग्रेस और शिवसेना ने मिलकर काम करना चाहिए। यह शिवसेना भी अच्छी तरह से अभी बड़ी है, शिवसेना, शिवसेना के भी अच्छी खासी मतदाता हमारे वो तालुका अध्यक्ष और उन्होंने अभी जोड़े हैं, तो हम सब मिलके महाविकास आघाड़ी को जिताने में यहाँ और निश्चित ही इस साल 2024 में महाविकास आघाड़ी की विजयी हो जाएंगे।
अच्छा हाँ बगाडे जी, ये तो कुछ सवालात थे मेरे जो आपसे मैं करना चाहता था। इसके अलावा हमारे प्रोग्राम का एक सिलसिला ऐसा है कि इसके अंदर पब्लिक भी आपसे अगर कोई सवाल करना चाहती है तो हम पब्लिक के भी सवालात लेते हैं। तो हमें कुछ सवाल पब्लिक की तरफ से भी आपके लिए आए हैं, तो मैं आपसे वो सवालात करना चाहता हूँ। तो हमारे व्यूअर्स में से किसी ने ये पूछा है आ, कि अगर ये सीट एनसीपी को नहीं छूटती है या फिर आपको टिकट नहीं मिलता है, तो क्या आप फिर अपक्ष चुनाव या किसी और पार्टी से चुनाव लड़ने का कोई इरादा रखते हैं?
नहीं, मैं अभी कैसा है कि मैं अगर एनसीपी में आया हूँ तो एक पवार साहब के विचारों से आया हूँ, प्रेरित होके आया हूँ, और महा राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद चंद्र पवार गट एक विचारधारा है और विचारधारा से लोग जुटे हैं जो कि वोटर है। तो आ, मैं व्यक्तिगत ऐसा अपक्ष वगैरह नहीं लड़ना चाहता।
अगर पार्टी से मिला तो लड़ेंगे, नहीं तो फिर पार्टी का काम करेंगे, महाविकास आघाड़ी का काम करेंगे।
तो एक लड़ूंगा, महाविकास आघाड़ी का पूरी मजबूती के साथ करूँगा।
अच्छा, एक सवाल एक साहब ने ये किया है कि आपने, आप चुनाव तो लड़ना चाहते हैं, चुनाव के लिए पार्टी से मांग भी की उम्मीदवारी के लिए, लेकिन आपने पार्टी को मजबूत करने के लिए क्या-क्या काम किए विधानसभा में?
जो हमने हमारे सब राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेताओं के साथ लेके पार्टी मजबूत करने में विरोधियों को भी अभी बोलने लगे हैं कि इन्होंने बंद गाड़ी चालू कर दी है। ये हमारी बंद गाड़ी नहीं थी। विचार पवार साहब एक्चुअली एक देश के लिए अडल है, तो हमने वो विचार प्रेरित किए और वो विचार प्रेरित करते करते सब गांव में हमने राष्ट्रवादी कांग्रेस को बढ़ावा दिया।
जी। तो आपने कुछ पब्लिक मीटिंग वगैरह कुछ ऐसे की प्रोग्राम्स किए?
हाँ, मैंने हाँ कार्य हमने प्रशिक्षण लिया, कार्यकर्ता का प्रशिक्षण लिया, कार्यकर्ता का मेड़ावा लिया, कार्यकर्ता को मजबूत करने के लिए हमने ये उपाय योजना की।
एक सवाल ये आया है हमें किसी की तरफ से कि हमारे जो अभी रनिंग आमदार है khamgaon विधानसभा के आकाश फुंडकर जी, वो कहते हैं कि उन्होंने पिछले दस सालों में khamgaon शहर का बहुत विकास किया, khamgaon विधानसभा का बहुत विकास किया। तो उनके विकास पर, उनके कामों पर आपका क्या कहना है? क्या क्या विकास हुआ है सच में?
क्या है, कंक्रीट के रोड बनाने से विकास नहीं होता है। निचुत्तम अब वर्गों को लेके अगर अपन ने चला तो अपन ने दलितों पर काम क्या किया ये बताना चाहिए। जो हमारे दलित भाइयों है, जो हमारे मुस्लिम भाइयों है, जो हमारे आदिवासी भाइयों है, उनके लिए आपने क्या काम किया। कंक्रीट रोड बनाने से विकास नहीं होता है। तो मैं नहीं मानता हूँ कि ये विकास है।
क्या आपको क्या लगता है उन्होंने क्या करना चाहिए था, क्या रह गया उनसे?
अभी बेरोजगार के लिए कुछ भी नहीं किया, बेरोजगार का प्रश्न उन्होंने नहीं ये किया। हमारे किसान भाइयों का जो बीमा था, अभी बीमा का प्रश्न था, ये नहीं मिला। हमारे किसान भाइयों का खेती के जो नुकसान भरपाई है वो नहीं मिली। khamgaon जिला की मांगनी थी, जब मोदी जी आए थे khamgaon जिला होगा, अभी तक नहीं हुआ। ये सारी बातें हैं कि अभी प्रलंबित है।
आप तो आपका ये कहना है कि जैसा उनकी तरफ से जो विकास का दावा है वैसा विकास नहीं हुआ।
नहीं, अब तो मेरे हिसाब से तो विकास नहीं है।
आ, अगर एक सवाल हमको ये आया है कि अगर आपको टिकट मिल जाता है, एनसीपी को सीट छूट जाती है और आपको एनसीपी से टिकट मिल जाता है, तो khamgaon विधानसभा में आपके जीतने का समीकरण क्या है, कैसे ये सीट जीत सकते हैं आप?
क्या है, पिछली बार महाविकास आघाड़ी और महायुति के जो लड़त हुई थी बीच में, तो महाविकास आघाड़ी जो है सोलह हज़ार मतों से पीछे थी और इस बार शिवसेना दस हज़ार प्लस है।
जी। जी।
मैं माली समाज से बिलोंग करता हूँ, जाहिर है महाविकास आघाड़ी में फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट जो है महायुति में माली समाज का जो हमारे माली समाज है वो है, तो उसका भी मुझे बेनिफिट मिलेगा। यानी कि बयालीस हज़ार या एक माली समाज जो है वो एक अच्छा खासा मतदान khamgaon मतदार संघ में है, वो मुझे पॉजिटिवली लेता है। मैं दलितों पे समाज कारण करते करते मैं हमारे दलित समाज भाइयों पर काम करते आया हूँ। उनका सब वो उनका भी खासा वो वोट यहाँ पर है, वो भी मुझे चाहते हैं कि आप आमदार बन सकते हैं। बहुत लोगों का मुझे फ़ोन आया है। तो ये मेरे जितने के समीकरण है मुस्लिम भाई और ये तो मैं साथ में है।
यानी आपने जो आपका कहना है कि जो सोशल वर्क किया है राजकारण से पहले, वो उसका आपको बेनिफिट मिलेगा।
बेनिफिट निश्चित मिलेगा।
जी। एक भाई ने सवाल ये किया है, व्यूअर्स है हमारे हमारे वीडियो देखते रहते हैं, उन्होंने ये सवाल किया है कि जव्वाद भाई के शो में धनंजय देशमुख जी ने ये कहा था कि ये सीट कांग्रेस की पारंपरिक सीट है और हंड्रेड परसेंट यहाँ से कांग्रेस ही चुनाव लड़ेगी, तो इस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, अभी तो मैंने पहले बताया कि जो महाविकास गठबंधन है इस बार थोड़ा सा अलग सा है, क्योंकि शिवसेना इसमें ऐड ऐड हुई है महाविकास गठबंधन में।
जी।
तो महाविकास आघाड़ी में ये समिति गठित करेंगी, समिति तय करेंगी कि खामगांव किस कहाँ देना है और जलगांव कहाँ छूटना है, कांग्रेस को जाएंगी या महा राष्ट्रवादी कांग्रेस खामगांव को आएंगी, ये समिति तय करेंगी। ये बापू की बजाय बापू ने बता दी, धनंजय बापू ने, पर वो समिति गठित करेंगी, समिति तय करेंगी।
बगाड़े जी, ये थे हमारे सवालात थे आपसे जो हम, हम हमको कुछ जानना था हमने पूछा, कुछ पब्लिक ने पूछा, तो हमारे सवालात तो यहाँ ख़त्म होते हैं। अगर आप हमारे चैनल के ज़रिए पब्लिक को कोई मैसेज देना चाहते हैं तो आप मैसेज दे सकते हैं।
नहीं, अगर महाविकास आघाड़ी के विचार जो है वो पुरोगामी विचार है, शिव शाहू फुले आम्बेडकर के विचार है, वो वो विचार के साथ अपन ने जाकर महाविकास आघाड़ी गठबंधन को अपने आने वाले विधानसभा चुनाव में जीत जीत के लाना है। Thank you,
Bagade जी, आपने हमारे चैनल के लिए, हमारे प्रोग्राम के लिए अपना समय दिया, हम आपका धन्यवाद करते हैं और आपको फ्यूचर के लिए बेस्ट ऑफ लक कहते हैं।
thank you, thank you, thank you.
Thank you. तो ये थे संजय बगाड़े जी, जिनको आपने सुना, राष्ट्रवादी कांग्रेस पक्ष शरद चंद्र जी पवार से ये इच्छुक उम्मीदवार है khamgaon विधानसभा से। उन्होंने अपनी बात आपके सामने रखी, आपके सवालों के जवाब दिए और आपको अपना मैसेज दिया। हम एक बार फिर आपके पास, आपके सामने हाजिर हो गए किसी नए मेहमान के साथ। अगले प्रोग्राम के हमारे मेहमान हैं khamgaon विधानसभा से एक और इच्छुक उम्मीदवार जो कांग्रेस से इच्छुक है, कैलाश फाटे जी, जो किसान नेता है, किसान संगठन से जुड़े हैं। हम उनको लेके आपके सामने हाजिर हो गए। अगर आप उनसे कुछ सवाल करना चाहते हैं तो हमें नीचे दी हुई लिंक्स के ज़रिए अपने सवाल भेजें, हम आपके सवाल उनसे ज़रूर पूछेंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।